अगर हमारे पास कोई भी ग्राफ दे रखा है तो डीजेस्ट्रा जो अल्गुरिथम होता है उसकी हेल्प से हम कैसे यहां पर शॉटेस डिस्टेस निकालते हैं और कैसे हम शॉटेस पाथ निकालते हैं यह मैं बताने वाला और सुन यह क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने व कमेंट पिन में मिल जाएगा है सुन डिस्ट्ट मैथमेटिक्स पे भी काफी अच्छा कंटेंड आप देख सकते हैं सुसुन देखिए बात करेंगे वेटेट ग्राफ का मतलब क्या होता है पहली बात इसको समझते हैं अग्राफ इस काल्ड वेटेट ग्राफ इफ नोन नेगटिटिव इंडिस डड़ी ए असोसेटेट टू इच एज एज अड़ी इस वेट वेट अव दा करोस्पनिंग एज और इस नोन करता है अपर इसका क्या होगा है इसका क्या होगा वेत होगा है अब हमारे पास यह ग्राफ दे रहे हैं तो हम पढ़ेंगे क्या तो एसे डी तक पहुंचने में हम कितना हमें इसका पास होगी यहां से यहां तक कौन सा हम पाथ ले जो कि शॉट्टेस पाथ हो यह हम यहां पर पढ़ेंगे इसके लिए हमारे पास digital algorithm होता है इसके इंदर में बताता हूँ कि कैसे हम यहां पर shortest distance निकालेंगे और shortest path निकालेंगे सबस्क्राइब हमारे पास A, B, C, D, E, F, जितनी भी हमारे पास vertex उसको यहां लिए लिए दीजिए अब सुन हम A से चलते हैं अब A से हमारे पास खुद की distance कितनी है तो खुद से खुद की distance 0 ही है बाकी फिरम यहां पर सब क्या अलग देंगे सुन एक एक वर्टेक्स को हम कवर करेंगे तो infinity वा जाएगा अब इसको हम क्या कर देंगे fix कर देंगा अब next आगे next क्या करता है करेक्ट होने वाली वर्टेक्स है वो B और C है तो सुन यहां पर कर देंगे जो second step आएगी यह 0 हमारे पास fix हो जाएगा अब इसको फिक्स कर दो इनको इनको इलाने के जरूत नहीं अब बात करेंगे अब देखो हम यहां बी पे आ गए जिसको हमने minimum लिया वहां पर उस वर्टेक्स पर जाकर बैट जाओ इस वर्टेक्स पर बैट गया है अब यह वर्टेक्स किस से कनेक्ट हो रही है इसको सी से भी कनेक्ट करेंगे अब देखें सुन यहां पर होगा अब यहां से यहां तक कि डिस्टेंस तो टू अरपर बिटा यहां से यहां तक पहुंचने में इसको किता लगा वन लगा ना तो 1 प्लस 2 आएगा यह धियान देने की जरू होता है यहां तक जाने के लिए क्या होगा सुन 1 & 7 8 आजाएगा तो यह 8 आजाएगा 1 से E पे तो 1 & 5 कितना जाएगा सुनिए 6 हो जाएगा और यह हमारे पास infinity हो जाएगा क्योंकि B हमारे पास F से connect नहीं हो रहा है अब इसमें जो हमारे पास open box है इसमें से कौन minimum है तो इसमें हमारे पास 3 minimum इसको कर दीजे अब यह वापिस लिख दीजे 0, यह लिख दीजे 1, यह लिख दीजे 3 अब हम बात करते हैं सुन सी पे पहुंच जाएंगे हम कहां पहुंच जाएंगे अब सी पहुंच जाएंगे अब हम सी पहुंच जाते हैं क्लियर है क्लियर है क्लियर है क्लियर है मतलब यूं के यूं आ गए मतलब 3 हम चल लिए अब हम C से बात करेंगे तो C से हमारे पास जो आ रहा है वो हमारे पास E ही आ रहा है और दूसरा कोई option नजर नहीं आ रहा है तो C से E पे आ रहा है तो सुन ये कितना हो रहा है तीन और एक चार तो चार हो रहा है ठीक है ना तो ये चार हो रहा है चे से कमा लिख देंगे अब स्फुन हंपर हमारे पास ढीपर जाने का को ही राश्ब नहीं तो डी पर जाने पार सहं किर आपको अज़ा ऊस्ता और यह मोळविट को पो यहां परिशन चरली हम इंचे ही ठीक रहेगा अब इस जुन हमारे पास यहां पर क्या कनेक्ट हो रहा है एक तो हमारे पास D कनेक्ट हो रहा है एक हमारे पास F कनेक्ट हो रहा है तो यार यह हम लिख देते हैं यह आएगा 0 यह आएगा 1 यह आएगा 3 हैंना अब यह तो फिक्स होई गया अब यह तो थिक कितना तो यह त बना दें तो इन दोने से मिनिमम कौन है साथ गया मSp점 का साथ बलॉक बना देंगे तो यह आएगा हमेरे पास 0, 1, 3, and 7, and यहां पर क्या आएगा, सुन, 4 आएगा, right, मतलब अब हम यहां पर आने के बाद हमारे पास कितना हो गया, 7, अब यहां से यहां तक पोंचने का हमारे पास, एक ही तरीका जो कि हमारे पास यह है, तो यह 9 आजाएगा, right, क्योंकि हमारे अब बात करेंगे, सुन, पात कोन सा होगा, पात बताओ आप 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 है, तो यह पात की बात करते है, पात हमें पता पड़ जाएगा, है ना इसन देखो पात की बात करते है राइट तो सबसे बिल हम चलेंगे A से B है ना A से B चले है यह बना रहा है फिर C, C पे 3 आना चाहिए तो C पे 3 आगया यह यहां पर आएगा इसन फिर next D पे 7 आना चाहिए और 3 हमारे पास कितना हो गया साथ यहां हो गया और साथ और 2 हमारे पास कितना हो गया सुन नाइन तो आगे एक क्वेशन लेते हैं और समझते हैं compute the shortest path for the following graph between the A and D इसन यह हमारे पास A दे रिखा है यह हमारे पास D दे रिखा है आपको यह पता लगा ना कि A और D के बीच में shortest path हमारे पास क्या होगा राइट तो आपको कुछ नहीं करना जब यह ऐसा प्रशन आता है तो इसकी जितीवी vertex इसको लिख दीजिए तो A, B, C, D, E, Right, A, B, C, D हमारे पास 5 vertex से 5 vertex को लिख दिया, clear है, अब हम थोड़ा सा समझते हैं, इससे हम कहां कहां पहुंच सकते हैं, तो A से हम E पे जा रहे हैं, एक A से हम B पे जा रहे हैं, एक A से हम C पे जा रहे हैं, डइरेट हम इन तीन जग़ पहुंच पा रहे हैं, तो हम क्य सबसे minimum कोन आ रहा है तो सुनिया पर जीरो तो ठीक है हम यहां पर जो दूसरा minimum वह ले लेंगे तो यह ले लेंगे जिरो तो इसको लिखने की जरूत नहीं है ना जीरो के बाद दूसरा लेंगे ने तो फरफाल तो इस टेप बढ़ी है ना अब हम किस पर आगए सुनिया पर ए पर तो यार में यहां पर आगए हूँ जा सकता एक E से मैं जा सकता हूं C पे , और E से जा सकता हूं D पे , तो यार वही काम करेंगे। तो सुन्हें यार यह तुम्हार पास 0 aí, 10 टी से जाएगा। अब सुन्हें यार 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 यह पर हम A A A A A A R A R T जब भी ऐसा होता है जब बड़ा आता है तो मीनिमूम को लिखेंगे हम मैक्सिमUM को लिखेंगे यह जान देने के जरू होता है अब हम C पे है न तो E से C पे जा रहे हैं तो 2 से 2 कितना ओर रहा है दिन कोन आ त्रIES इसको और पकल लिएक भी सोन गया उस पर पहुंच जाते हैं घो कॉह सुझ जाते हैं अब हम पहुंच गया सी पर पॉह gitu asp य४र यूपर पहुच फैरे दिक्डे पहुंच पार है क्योंकि ये महरे पास जो सी से बी पे जाने का रस्ता तो यार कितना रहा है यह वन रहा है तो तीन और एक क्या हो रहा है सुन चार रहा है यहां पर कितना रहा है पांच रहा है तो यह हमारे पास आ जाएगा ना क्यूंकि कम रहा है ना सुन पांच था हमारे पास यहां पर चार रहा है अब बात करते ह κάCI acha पर यहां पे पितना रहा है अब इस अर दूर इस अम रहा है अब इस जैसारिगे उए और दो यहां पेड स्विक्तेश बेगा यहां जा न है दो रास्ते हमारेपास बन रहे हैं तो एक तो वह भारेपास यहाइगा है हम बात करते हैं सुन यहां पर यहां य हम पर चारदस कर देगे इससे minimum हो नहीं सकता तो यह हमारे पास हो जाएगा अब आपसे यह बोला जा रहा कि A से D पे तो A हमारे पास यह रह गया D हमारे पास यह रह गया तो यहां से यहां तक पहुंचने में जो distance हमारे पास जो होगी वो कितनी हो जाएगी 5 हो जाएगी और जो path होगा अब path देखते हैं path क्या होगा path को समझने की जरूत है तो यह हमारे पास A से D पहुंचने में 5 distance कोन कवर कर रहा है तो यारे एक तो हमारे पास यह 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 पर यह तो 6 कर रहा है मुझे लगता है यहां आएगा and फिर यहां आजाएगा तो यहां पर हमारे जो shortest path आएगा वो क्या हैगा A, C, D आएगा और यह distance हमारे पास किती हो जाएगी 5 हो जाएगी और इस तरह हम बहुत इजली इसको आपर कर सकता है इस नेक्स कोशिन के बारे में बात करते हैं find the minimum distance between the two vertices K and L of graph इस ने वहारे पास के दे रिक्षा है यह हमारे पास L दे रिक्षा और इन दोनों के बीच में क्या निकालना है shortest distance निकालनी है and path भी हम निकालेंगे clear है तो इस ने और पास कौन-कौन सी edges दे रिक्षी तो वह हम ले लेते हैं तो यहार हमारे पास कऌशनी हम सी सी पर के trying केसे राइनकिं यह लेते हैं तो यह लिख है kanरे पास की compassionate lake इस पर नहीं सी पर किपने हिस्वन वह कर दो यहार हम पर पकड़ा में ट्येंके तो पकड़ेंगे smo C क्योंकमें अर्ट इसी पर मारें पर यहारा आए मंतभी To distance clearpoint अब C से हम जपकर हें तो हम से एक तो ए प्रोफ पर रहे एक B न प्रोफ पार रहे But जिक दो तो द्रीजरा भूर जहां। अब ज्याईक था है सीसे हम जाते हैं A पे तो 2 और 1 3 रहे तो थीन हीरा है जो कि 4 से खोटा हैं लिख सकता है एसउन यहां पर B पर जा रहा है तो 2 और 5 7 हो जाएगा तो यार यह 7 हो जाएगा चलेगा इन्फानेट से छोटा ही है एसउन यह तो हम फिक्स उतार देंगे जो ब्लॉक में इसको फिक्स उतार दीजे एसउन D पर बात करते है D पे आ रहा है तो 6 और 2 कितना आ जाएगा सुन 8 हो जाएगा लिख सकता है इस सुन यहाँ पर बात करेंगे L पे तो 2 और 16 अठारा हो रहा है 20 से कम है ले ले लेंगे अब इनमें minimum को होना रहा है सुन इसमें minimum हारे पास यह आ रहा है यह भी हमारे पास यह जा रहा है क्योंकि डिस्टेंस हमारे पास यह आ रही दो ही डिरेक्शन आ रही तो हम क्या करेंगे सुन A से हम चल रहे हैं B पे तो सुन तीन अलड़ी चल चुका है तो यह 10 हो जाएगा पर 7 देखो 7 और 3 10 हो रहा है यह हमारे पास क्या जाएगा एल पे तो जाए नहीं रहा है तो 18 एजटी ले लेंगे अब इस विए यहां पर हमारे पास minimum को ना रहा है है बाकी इन में देखते हैं अब इस नहीं से हम यहां भी पहुँच पा रहे है की तरीका आ रहा है बाकी तो मुझे कुसों नजह नहीं आरा जो चलिया पर उतार देंगे हैं अब थो स्विप्स मिनीमार्स को ना और रहा है समय होगा लास पास एकी बचेगा तो मुझे लगता है हमारे पास हो जाएगी अब आप हमें पा sympathy की बात करें पाफ हमारे पास क्या है इक तो यह आएगा फिर एक हमारे पास यह आएगा फिर हमारे पास यह आएगा देखो आठ हाना चाहिए और भी बहुत सारे तरीके हैं आप U में जाएंगे तो K, C, A से भी जाएंगे पर हमारे पास उसकी डिस्सन्स जदा आएगी, तो यहां पर तीन और चार साथ और नो आ रहा है, तो आपको minimum बला लेना, तो हमारे पास क्या है सुन, K, C, B, L, तो यह हमारे पास क्या है, इसका path आजाएगा, नेक्स कोशन दे नेक्स देगे, find the length of shortest path from vertex A to Z, तो यहार पर बोला थे, यह हमारे पास और Z है, और यहां से हमारे पास क्या निकलना है, सुन, इसका shortest path निकलना है, सुन, यहां पर हमारे पास कोई direction निहीं रखिए, तो ठीक है, डाक्शन देर रहिए, तो tension लिनी ज़रूरी तो जुरूरी त अबर पास वाट एक सारी वो लिख लेते हैं तो A आ रहा है B आ रहा है C आ रहा है दन अबर पास D आ रहा है दन यह आएगा वर पास E F G and I think उसकी बाद अबर पास आ रहा है Z आया है यहाईगा रहा है इसवीन यहाई पर पीना पर लीफ पर जाएंगे तो 5 हो जाएगा A से E पे जाएंगे तो 2 हो जाएगा बाकि हमारे पास क्या आएगा इंफानेट इंफानेट हो जाएगा तो यार हमारे पास minimum कौन सा रहा यार राइट यार ये 0 हो जाएगा ये 2 हो जाएगा अब हम E पे पहुंच गए यह आँ पहुंच गे, इसमिन E पहुंच गे, तो आप E पहुंच जाओ, अब E पहुंच गे, मतलब यहाँ आगे, और यह two distance चल लिए, अब हम यहाँ से कहा कहा जा सकते हैं, एक तो यहाँ जा सकते हैं, दो ही हमारे पास तरीके, वापिस A पह जाने का तो कोई मतलब नहीं ब आँगा, तो सुन बात करेंगे, E से D पहे, मतलब नहीं जा पारें तो जो पांच है उसको आए, जिरी से उतार देंगा, अब सुन E से F पह लेते हैं, तो F लेंगे तो 3 और 2 हमारे पास क्या जाएगा, सुन 5 हा जाएगा, अब E से G पहे हमारे पास 6 आरा, तो 6 और 2 कितना आरा जाएगा, यहार पास 5 हा जाएगा, यह हम पास 4 हाएगा, अब आगे बढ़ते हैं, मतलब B कहा है, from B हमारे यहाром यहां पहुंच गया तो यहां पर पास कितना रहा है चार अब जानते हैं यहां पांच और पास किया जाएगा यह 5 यह और यह और पास और दूसा तरीका नहीं अब इस पर पास मिनिममम क्या रहा है मिनिममम मर पास यह यहा और यहां पे मरे पास पांच आ गया, clear है, अब D से हम कहा कहा जा सकते हैं, तो D से हम यहां जा सकते हैं, यहां जा सकते हैं, यहां जा सकते हैं, तीन रास्ते मरे पास खुल रहे हैं, तो यह 0 तो AZD से जाएगा, अब इस उन B पे, तो AZD 4 ही आ रहा है, अब D से हम C पे जा पार भी तो मतलब भी नहीं है ना वसा एक तो यह नहीं यह तो पांच और चार नुव आ रहा है जब कि यह पर पांच आ रहा है तो यह पांच ही लिगदेंगे ना क्योंकि जो मिनिमम्म में उसको पकड़ें गया यह राइट कर दी से जी पर तो नहीं जा पार है तो पंदरा तो यहां पहुंच जाएगा अब हम एफ से कहां कहां जा सकते हैं पहले काम करता है यह हमारे पास छार था सुनिया हमारे पास क्या था चार था ये चार था ये पांच था ये दो है और ये पांच जो है हमारे पास फिक्स हो एक बार लिख दो है अब सुनिया पर क्या कर जा सकता है देखो है हमारे पास यहां से एक तरीका यह है दूसरा तरीका यह है और पस यह है इसके लाव तो को 5 और 3 8 ओरए, जबके हमारे पास 2 होएं तो मतलब долларов नहीं है, f से इप मतलब ही नहीं है, abf तो आपस जी में, तो आरे 5 और 5 कितना ओरए ? 10 ओरए जबकि यहाँ पर हमारे पास 8 ओरए rien, और 20 हमारे पास है तो आ अट ही लिग दो, अब हमारे पास f से z पे तो पर जाने तो रस्ता ही नहीं तो 15 हो जाएगा अब हमरे पास minimum क्या आगाए तो हम पहुंच गए चार है यह साथ है जो फिक्स होगे इसको 5 है इससे कम तो नहीं हो सकता है दो है एन 5 है अब हम कहां कहां जा सकते हैं तो यार सी से हमारे पास एक तो होता है आपाब जैड़ जाने का रस्ता है और एक हमारे पास इसके ला to कुछ नजर नहीं आ रहा है खिर उलटा बी पे भी है पर मुझे लगता ने क्युंकि सब फिक्स हो गए तो हमारे पास जी वाले देखें गे तो इस उन जी पे जाने का आप जैट से वापिस G पे जाने का रस्ता होगा तो यह आठ यहां आ गया है ना तो आठ और दो दस हो रहा है तो यह आठ ही आएगा तो मुझे लगता लास में हमारे पास यह फिक्स हो जागा राइट अब हमें बोला जा रहे है कि A से Z तक पहुचने में हमारे पास क्या होगा तो सुन ए से Z में पहुचने का हमारे पास जो डिस्टेंस होगा है ना मिनिममम डिस्टेंस हमारे पास क्या होगा है ना लेंथ क्या होगी सुन लेंथ क्या हो जाएगी हमारे पास आठ हो जाएगी र Z है ना जब इस PASS के तुरू जाएगी तो बहरे पास DISTANCE कितनी हो जाएगी 8 हो जाएगी तो इस तरह से Q&S को मिया पर solve करते हैं सुरिव करें यार यह Q&S कमेंट बॉक्स के लिए इसका अंसर मुझे कमेंट करके देना है कि इसका जो shortest path है वो क्या होगा यह आपको मुझे बताना है और सुन ऐसे और भी वीडियो मेंने डिसकत मैथमेडिक्स और ग्राफ चियोरी पर अप जाके यहां पर मेरी पूरी प्लैलिस देख सकते हैं अगर आप CSI